घर की और kitchen की सफाई की जहाँ पे बात आती है ना तो फिर हम लोगों का सर दर्द हो जाता है कि कौन सा काम पहले करें, कौन सा बाद में करें और किस तरीके से करें कि हमारा काम जल्दी हो जाए, समय की बचत हो। तो इस वीडियो में मैं आपके लिए कुछ tips and tricks शेयर करूँगी जिससे आपके काम बेहद आसान हो जाएंगे। So hello everyone, welcome back to Ranikitchenzone. Friends, कैसे हैं आप लोग? तो चलिए देख लेते हैं आज की टिप नंबर वन। तो देखिए, अगर आपके बच्चे स्कूल गोइंग है ना, तो इस तरीके के जो शूज़ होते हैं वो आपने भी ज़रूर देखे होंगे। और वाइट शूज़ बहुत ज़्यादा गंदे हो जाते हैं, इसको साफ़ करना इतना मुश्किल हो जाता है। अगर हम इसको फ्रिक्वेंटली साफ़ करते हैं तो ये बहुत जल्दी ख़राब भी हो जाते हैं। तो देखिए, आपको किस तरीके से इसे साफ़ करना है कि आपको ज़्यादा रगड़ना ना पड़े, घिसना ना पड़े। तो इसके लिए देखिए, सबसे पहले तो आपके घर में जो भी वाइट विनेगर है ना, उसका एक से दो ढक्कन आप ले लीजिए और इस शूज़ को पहले भिगा लीजिए और इसके बाद इसके ऊपर डालिए। डालने के बाद आप ना कोई सॉफ्ट सा ब्रश लीजिएगा, बहुत ज़्यादा जो हार्ड होता है ना उसको बिल्कुल भी नहीं लेना है। और जो सॉफ्ट ब्रश होता है ना उसी की हेल्प से आप सबसे पहले बिना किसी साबुन सर्फ के बगैर इसको रगड़िए। और जैसे ही आप इसे रगड़ेंगे आप देखेंगे कि जितनी भी ज़िद्दी इसकी गंदगी होगी ना वो एकदम से साफ़ होने लगेगी। तो आपको इसको साफ़ करने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, क्योंकि जो विनेगर होता है बहुत ही ज़्यादा पावरफुल होता है। तो जितनी भी गंदगी होती है ना उसको ये बहुत जल्दी फुला देता है, जिसकी वजह से आप इसको थोड़ा सा भी रगड़ेंगे ना तो जितनी भी इसके ऊपर मैल कुचैल है, जो भी गंदगी चिपकी हुई है, वो बहुत आसानी से दूर हो जाती है। तो देखिए, यहाँ पे मैंने इसको अच्छी तरीके से रगड़ लिया है। अंदर की जो ज़िप होती है, जो वेलक्रो लगा होता है, उसको भी आप ओपन कर लीजिए और इसके बाद जो अंदर वाली टंग होती है ना उसको भी आप साफ़ कर सकते हैं। सिमिलरली देखिए, नीचे का पार्ट कितना ज़्यादा गंदा हो गया है, मतलब ये तो बहुत मुश्किल था इसको साफ़ करना, बट हाँ ये काफ़ी हद तक साफ़ हो गया था। अब देखिए, जो एक्स्ट्रा मैल थी इसकी, उसको तो हमने सिंपल ब्रश से साफ़ कर लिया और इसको आप पानी से वॉश कर लीजिएगा ताकि ये थोड़ा साफ़ हो जाए। इसके बाद हम इसकी मेन जो प्रोसेस है वो करके आपको दिखाएंगे, क्योंकि इस तरीके से साफ़ हो गया ना तो इसको अब डीप क्लीनिंग की ज़रूरत है। तो यहाँ पे मैं इसकी डीप क्लीनिंग करूँगी। इसके लिए बहुत कुछ ताम झाम की ज़रूरत नहीं है और बहुत ही महंगे केमिकल की भी ज़रूरत नहीं है। आपको बहुत अजीब लगेगा कि इसको मैं क्लीन करने के लिए इस तरीके के नहाने वाले साबुन का यूज़ कर रही हूँ। जी हाँ, ये नहाने वाला ही साबुन है। आपको अगर बिलीव नहीं है तो एक बार अपने बच्चों के शूज़ पे ज़रूर इसको लगाइएगा। जैसे जैसे मैंने टिप बताया है वैसे वैसे आप फॉलो करके देखिएगा। अगर आपको रिज़ल्ट नहीं मिला तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर आइएगा बताने के लिए कि आपकी जो टिप थी वो बिल्कुल फ्रॉड थी।
देखिए, हमने इस पर साबुन को थोड़ा सा रगड़ा है और रगड़ने के बाद ना आपको इसी तरीके से, इसी ब्रश से आपको धीरे धीरे इसके ऊपर रगड़ना है और बहुत ज़्यादा हार्ड इस पर प्रेशर नहीं लगाना है। आपको धीरे धीरे ही आप इसको रगड़ेंगे ना, अच्छे से ये झाग करेगा और जितनी भी इसके अंदर मैल है ना, उसकी एकदम अच्छी तरीके से ये डीप क्लीनिंग करेगा। बिल्कुल आजमाई हुई टिप है। और देखिए, यहाँ पे तो मैंने शूज़ के बारे में बताया है। अगर आपके कोई भी वाइट कपड़ा हो और उस पर कलर या फिर कुछ भी, मतलब कुछ भी दाग धब्बा लग गया है, तो एक बार आप ना नहाने वाले साबुन से ज़रूर साफ़ करके देखिएगा। जो नहाने वाला साबुन होता है ना, उससे बहुत अच्छी तरीके से जितने भी दाग धब्बे हैं निकल जाते हैं। मैं तो हमेशा इस टिप को फॉलो करती हूँ। आई होप आप भी इस टिप को फॉलो ज़रूर करेंगे। अब इसको क्या करना है कि साफ पानी से आप इसे वॉश कर लीजिएगा। अब देखिए ये शूज़ कितना ज़्यादा साफ़ हो गया है। आपने बिफोर की भी पिक देखी और देखिए आफ्टर की भी दिखा रही हूँ, कितना ज़्यादा क्लीन हो गया है। इसके साथ ही एक टिप और देना चाहूँगी कि अगर आपके पास वॉशिंग मशीन है तो उसके स्पिनर में डाल दीजिए, जिससे एक्स्ट्रा वाटर होगा ना वो निकल जाएगा। अब इसको बिल्कुल धूप में सुखाना है। जितना वाइट देख रहे हैं ना, इसका डबल वाइट आपको ये शू मिलेगा। बहुत छोटी सी टिप है, आई होप आप इसको ज़रूर ट्राई करिएगा और नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा मुझे। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। तो देखिए यहाँ पे मेरे पास स्टील का ये कुकर है, जो कि इसका फ्रिक्वेंटली यूज़ करती हूँ मैं, लगभग रोज़ ही इसका यूज़ हो जाता है। तो इसके साथ एक प्रॉब्लम आती है कि इसके नीचे की जो पेंदी होती है ना, वो थोड़ी सी काली दिखने लगती है, मीन्स कुछ भी गिरता है तो वो जल करके चिपक जाता है। तो इसको साफ़ करने के लिए आप यहाँ पे सिंपल सा कोलगेट, जिसे हम दांत साफ़ करते हैं ना, उसी कोलगेट का यूज़ करना है। थोड़ा सा ले लीजिए और इसके ऊपर ना आप एल्यूमिनियम का जो फॉइल पेपर होता है उससे रगड़िएगा, क्योंकि जो एल्यूमिनियम का फॉइल पेपर होता है ना, वो स्टील के साथ थोड़ा सा रिएक्शन करता है और जितनी भी इसके अंदर काली काली चिकनाई या फिर गंदगी फंसी हुई है ना, आपको निकलती हुई नज़र आएगी। अभी जो ये कोलगेट बिल्कुल वाइट दिख रहा है, अभी कुछ टाइम के बाद बिल्कुल ब्लैक दिखेगा, क्योंकि ये जो कोलगेट होता है ना, बहुत अच्छी तरीके से चिकनाई को या फिर जितने भी कालापन होता है ना, उसको धीरे धीरे घिसने से बिल्कुल निकल जाता है। अब देखिए इसको घिसने में आपको थोड़ा टाइम तो लगेगा, मतलब पाँच से दस मिनट तो आप मैक्सिमम मान के ही चलिए कि इतने देर तो आपको देखिए घिसना ही पड़ेगा। और इस तरीके से घिसने से ना ये जो बर्तन है एकदम से साफ़ हो जाता है, जो भी इसके ऊपर दाग धब्बे लगे होते हैं ना, एकदम क्लीन हो जाते हैं। और देखिए सबसे अच्छी बात है कि आप इसको जूने से भी नहीं घिस रहे हैं ताकि इसके ऊपर स्क्रैचेज आए। ये स्टील का जो फॉइल पेपर होता है इससे बिल्कुल भी स्क्रैचेस नहीं आते हैं और ये बहुत जल्दी साफ़ हो जाता है। इसीलिए मैंने बिल्कुल आपको लाइव दिखाया है ताकि आपको किसी भी तरह का मतलब डाउट ना रह जाए कि नहीं ये तो आपने रॉन्ग बता दिया या फिर ये गलत टिप है, है ना। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो आ करके तुरंत लिख करके चले जाएंगे कि नहीं ये तो आपने गलत किया, आपको ये नहीं करना चाहिए था, ये ऐसा नहीं होता है, साफ़ नहीं होता है। बहुत सारे लोग हैं, तो इसीलिए मैं क्लियर कर रही हूँ कि ये बहुत अच्छी तरीके से वर्क करता है।
आप जब कभी भी टिप को देखते हैं ना तो एक बार ज़रूर उसको ट्राई करके देखिए और फिर आइए कमेंट बॉक्स में लिखने के लिए, तो हमें भी अच्छा लगेगा। अब देखिए इसको धीरे धीरे पानी इस पर ऐड करते जाना है और इसको रगड़ते हुए चले जाना है। अब थोड़ी ही देर में देखेंगे ना कि ये जो कुकर था इतना ज़्यादा गंदा दिख रहा था ना, लेकिन अभी ये बहुत ज़्यादा साफ दिखेगा आपको। ऐसा लगेगा कि अभी आप मार्केट से इसको परचेज़ करके ले आ रहे हैं। तो मैं तो यही कहूँगी कि हाँ, अगर आपके घर में एल्यूमिनियम के बर्तन है ना तो आप उसको बिल्कुल अपने kitchen से बाहर निकाल दीजिए, क्योंकि एल्यूमिनियम के बहुत सारे नुकसान हैं आपकी बॉडी के लिए। क्योंकि देखिए सेहत से बढ़ के तो कुछ भी नहीं होता है ना। इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप एल्यूमिनियम के बर्तन को यूज़ करते हैं तो उसको रिप्लेस करके या फिर उसको एक्सचेंज करके आप इस तरीके के स्टील के बर्तन को यूज़ करें। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। तो देखिए सॉक्स ऐसा क्लॉथ है जिसका इस्तेमाल सर्दी गर्मी बरसात तीनों टाइम पे होता है, लेकिन जब आप इसको कंटिन्यूसली यूज़ करते हैं तो आपने देखा होगा कि इसके ऊपर बबल आ जाते हैं। अब जब बबल आ जाते हैं ना, फिर इसको पहनने में ये बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है, बहुत ज़्यादा भद्दा लगता है। तो आप इसको साफ़ करने के लिए सिंपल सा रेज़र ले सकते हैं, उससे आप इसको बहुत ही ईजी तरीके से रिमूव कर सकते हैं। आप जैसे कि आपके हस्बैंड ने शेविंग कर ली है, उसके बाद ये जो ब्लेड होती है ना, इसको निकाल करके फेंकना ही होता है, तो क्यों ना इसको दोबारा रीयूज़ करके फेंका जाए। तो इस तरीके से जितने भी आपके सॉक्स पे बबल आ रखे हैं उसको धीरे धीरे करके आप साफ़ कर सकते हैं, जिससे कि आपका जो सॉक्स है वो पहले के जैसा एकदम हो जाएगा। देखिए कुछ भी नहीं करना है आपको, बस आप रेज़र लीजिए, इस तरीके से इसको फैला करके और अच्छी तरीके से इसको साफ़ कर लीजिए। ये अभी भी ऐसा हो जाएगा ना कि इसको छः महीने आप आराम से पहन सकते हैं। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। तो देखिए घर और kitchen की सफाई हम सभी करते हैं, लेकिन कई बार जो वॉशरूम होता है ना, वॉशरूम की भले ही आप डीप क्लीनिंग कर लें, लेकिन जब तक उसका टाइल नहीं साफ़ होता है, मीन्स उसकी जो वॉल वाला टाइल साफ़ नहीं होता है, सफाई बिल्कुल दिखती नहीं है। तो देखिए कई बार ऐसा होता है कि वहाँ तक हाथ भी नहीं पहुँच पाता और जो भी ऊपर की सफाई होती है ना वो नहीं हो पाती है। तो इसके लिए छोटा सा टूल है, अगर आपके पास इस तरीके का स्पॉन्ज है ना तो उसको बिल्कुल संभाल के रखिएगा, बहुत काम की चीज़ होती है। देखिए हमने इसके ऊपर लगा दिया है, अच्छी तरीके से जो क्लिप होती है ना उससे मैंने इसे सिक्योर कर लिया है। इसको भिगा लीजिएगा और भिगाने के बाद कोई भी डिटर्जेंट, जो लिक्विड डिटर्जेंट होता है ना, आप उसे डाल सकते हैं। अगर आपके पास नहीं है तो आप हैंड वॉश होता है ना, उसको थोड़ा सा पानी में डाइल्यूट कर लीजिए। डाइल्यूट करने के बाद इस पर डाल लीजिए और इसके बाद आप जितनी भी आपकी गंदी वॉल है ना, टाइल जिसको आप साफ़ करना चाहते थे, उसे आप धीरे धीरे करके और जैसे ही इसे रब करेंगे ना, आप देखेंगे कि जितनी भी गंदगी थी एकदम आसानी से दूर हो जाएगी। और सबसे अच्छी बात है ना कि जब आप इसको वाइपर में लगाएंगे तो चाहे जितनी भी हाइट की आपकी वॉल हो, आपको अच्छे से आ जाएगी, आप इसको सही तरीके से साफ़ कर पाएंगे। क्योंकि वॉशरूम की जो टाइल होती है उस पर नॉर्मली जो हार्ड वाटर के स्ट्रेन होते हैं ना, वही होते हैं, तो इससे बहुत आसानी से ये क्लीन हो जाते हैं। आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है, वहाँ पे चेयर लगाने की या फिर लैडर लगाने की ज़रूरत नहीं है। आप इसे बिना किसी के हेल्प के बगैर भी साफ़ कर सकते हैं। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। देखिए, जब इस तरीके के लोहे के तवे को आप रगड़ देते हैं ना, जैसे कि इसको साफ़ करने के लिए जूने का भी यूज़ किया जाता है या फिर आप ना जो मिट्टी के दिए होते हैं उससे भी साफ़ कर सकते हैं। तो जैसे ही आप इसे साफ़ करते हैं ना, इसके ऊपर थोड़ी सी एक स्टिकीनेस आ जाती है। पहली रोटी डालेंगे ना तो ये चिपक जाती है। तो इसके लिए देखिए, रोटी डालने से पहले थोड़ा सा इस पर नमक डाल दीजिए और इसको अच्छे तरीके से ना टिश्यू पेपर से रगड़ दीजिए। थोड़ी ही देर आप रगड़ेंगे तो देखेंगे जो नमक का कलर है वो चेंज होगा और जिस जो इसके ऊपर स्टिकीनेस था ना वो भी चला जाएगा। अब देखिए, मैंने इसको कपड़े से अच्छी तरीके से साफ़ कर लिया है और प्रूफ के तौर पे मैं आपको दिखा भी रही हूँ यहाँ पे ब्रेड रख करके, क्योंकि ब्रेड बहुत ज़्यादा चिपकती है। और देखिए यहाँ पे ऐसा अगर आपको लग रहा होगा कि इसका हमने फ्लेम ऑन नहीं किया है गैस का, तो वो भी मैं आपको दिखाऊंगी। यहाँ पे देखिए गैस की फ्लेम भी ऑन है और ये बहुत अच्छी तरीके से स्लिप हो रहा है। तो ये जो टिप है ना बहुत ज़्यादा काम की है। सो फ्रेंड्स, ये थी हमारी आज की वीडियो। अच्छी लगी तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। यहाँ तक बने रहने के लिए, वीडियो को फुल वॉच करने के लिए लॉट्स ऑफ थैंक्स। तो कल मिलती हूँ मैं। Bye bye and take care.